Hello, good evening. आज की क्लास में हम लोग शुरुआत करते हैं नए चैप्टर की। बहुत दिन हो गए, आपने खुद ने देखा है कि अपने पास हम लोग पढ़ रहे थे, ट्रायंगल पढ़ा, सर्किल पढ़ा। इसके बाद हम लोग शुरुआत कर रहे हैं ट्रायंगल, सर्किल हम लोग आगे पढ़ेंगे, सर्किल अभी नहीं पढ़ा है, ट्रायंगल हम लोगों ने पढ़ लिया। इसके बाद हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं quadrilateral, और सर्किल जो होगा वो अपना नेक्स्ट चैप्टर होगा। तो आज काफ़ी चैप्टर हो चुके हैं अपने पास ट्रायंगल के, तो आज एक नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं quadrilateral की। और इस क्लास में ओनली और ओनली जो quadrilateral अपने पास है, चतुर्भुज जो होंगे उनका सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन, उनका क्लासिफिकेशन, जैसे अपने पास रेक्टेंगल है, स्क्वायर है, पैरेललोग्राम है, रोम्बस है, वो सारी की सारी चीज़ें जो होंगी वो हम लोग अपनी अगली क्लास में पढ़ेंगे। आज मैं छोटे छोटे पॉइंट्स आप लोगों को बताता हूँ जो या तो आप लोगों को पता होंगे या आप लोगों को पता होने चाहिए। और ये जो quadrilateral जो है, चतुर्भुज जो है, वो अपने पास अगला जो पॉइंट हम मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा मेंसुरेशन, उसमें भी वापस आने वाला है। देखिए शुरुआत करते हैं हम लोग quadrilateral की। चतुर्भुज की हम लोग शुरुआत करते हैं quadrilateral. सबसे पहले चतुर्भुज या quadrilateral होता क्या है? ऐसी भी कोई भी आकृति जिसके चार साइड्स हों और चार ही वर्टिसेज हो, चार भुजाओं से घिरी बंद आकृति, चार साइड्स होंगी और चार ही इसके वर्टिसेज होंगे। ध्यान रखना, ये वाला मान लो ए है, ये वाला मान लीजिए बी है, ये वाला मान लीजिए सी है और ये वाला मान लीजिए डी है। तो quadrilateral के चतुर्भुज के चारों एंगल्स का sum angle A plus angle B plus angle C plus angle D equals to 360 degree होगा। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होगा। जैसा आप लोगों को मेरा पढ़ाने का तरीका पता है, आप लोगों को याद होगा कि जो भी चीज़ें अपने सामने आएंगी उसका हम लोग क्यों पढ़ते हैं। मैंने आपको फर्स्ट डे बताया था, जब मैंने इस शुरुआत की थी, जब अपने इस यूट्यूब चैनल की शुरुआत की थी, फर्स्ट डे मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर अपने पास त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, क्यों होता है वहाँ पर समझा चुका हूँ। यहाँ पर बीच से एक लाइन खींच दीजिए, ये अपने पास 180 डिग्री है और ये अपने पास त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, 180 और 180 मिलकर हो गया अपने पास 360 डिग्री। अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स होंगे उनको हम लोग समझने की शुरुआत करते हैं, उनको हम लोग पढ़ते हैं। देखिए, इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो होंगे Quadrilateral से रिलेटेड, उनको हम लोग पढ़ने की शुरुआत करते हैं। ध्यान दीजिए बोर्ड पर, ये अपने पास कोई भी Quadrilateral है, कोई भी चतुर्भुज है, ए बी सी और डी। ये एक ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। कोई भी चतुर्भुज है अपने पास ए बी सी और डी, कोई Quadrilateral है, यहाँ से इसको मिला दिया जाए, इसका एक डायगोनल ये है और इसका दूसरा डायगोनल ये वाला है। ये मान लो दूसरे को ई पर मिलते हैं और यहाँ से यहाँ तक ये मान लो ए है, ये मान लो बी है और ये मान लीजिए सी पॉइंट है यहाँ से यहाँ तक, और ये मान लीजिए डी पॉइंट है। सबसे पहला पॉइंट आप लोग याद रखना, आपको याद क्या रखना है कि triangle ABD, triangle ABD का एरिया अपॉन ट्रायंगल नीचे वाले CBD का एरिया का रेशियो वही होगा जो ए और बी का रेशियो है। ध्यान रखना, त्रिभुज ये जो ऊपर वाला त्रिभुज है ABD और नीचे वाला त्रिभुज है CBD, इनके क्षेत्रफल का अनुपात वही होगा जो यहाँ से यहाँ तक ये डायगोनल A है और ये वाला डायगोनल B है, तो A is to B। मैं क्या समझा रहा हूँ, ट्रायंगल ABC का क्षेत्रफल, ABC का एरिया अपॉन अपने पास ट्रायंगल दूसरा जो इधर वाला ट्रायंगल ABC और इधर वाला ट्रायंगल ले लीजिए ADC, triangle ADC का एरिया। एक तो हम लोगों ने ये ट्रायंगल ले लिया ABC और दूसरा ये ले लिया ADC triangle ले लिया है, इनके एरिया का रेशियो वही होगा C is to अपने पास इधर वाला D है तो C अनुपात D। ये कभी कभार इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चंस आ जाते हैं और कई बार अपना दिमाग नहीं चलता, तो मैंने आपको ये पॉइंट लिखवा दिया है, ये पॉइंट मैंने बता दिया है, इसको याद रखना। अब बात यह है कि ऐसा होता क्यों है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ से यहाँ तक इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूँ, यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए इसकी हाइट h1 है, दूसरे मार्कर से मैं बनाता हूँ, यहाँ से यहाँ तक इसकी हाइट जो है ये मान लीजिए अपने पास h1 है और इसकी हाइट इधर मान लीजिए h2 है। तो ऊपर वाले ट्रायंगल ABD का जो एरिया होगा ना, ABD का जो क्षेत्रफल होगा, बेस BD है और हाइट h1 है, इसका क्षेत्रफल अपने पास होगा हाफ, बेस अपने पास BD है और हाइट अपने पास h1 है, अपॉन नीचे वाला ट्रायंगल हाफ, बेस तो अपने पास BD है और हाइट अपने पास h2 है। तो अगर अपने पास हाफ से हाफ कट जाएगा और BD से BD cut जाएगा, रेशियो आ गया h1 और h2 का। क्योंकि मैं आपको ट्रायंगल पढ़ा चुका हूँ, जब मैं आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ा रहा हूँ Quadrilateral और अगला चैप्टर मैं पढ़ाऊंगा सर्किल, हमेशा आप लोग ये पॉइंट ध्यान रखना हमेशा ये चीज़ आप लोग याद रखना कि जो भी कुछ प्रूव होगा उसकी 95 से 98% जो चीज़ें होंगी हमेशा ट्रायंगल से प्रूव होंगी, ये आप लोग ध्यान रखना। और ट्रायंगल के एरिया का जो फॉर्मूला होता है, त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है half into base into height, ये आपको पता होना चाहिए। मेंसुरेशन मैंने अभी तक नहीं पढ़ा है, लेकिन मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ मेंसुरेशन, ये बात आप लोग अगले चैप्टर में समझ जाओगे। एरिया का फॉर्मूला दो क्षेत्र फॉर्मूले होते हैं इसके, एक तो half into base into height होता है और दूसरा जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है, ये मैं आप लोगों के लिए एक बार लिख देता हूँ। यहाँ पर क्षेत्रफल का ट्रायंगल की दो साइड और बीच का कोण अगर दिया हुआ है तो एरिया का फॉर्मूला ये भी होता है, दोनों साइड्स को मल्टीप्लाई करते हैं और इंटू करते हैं हम लोग साइन थीटा से, तो A B sine theta, A into B into sine theta into half, क्षेत्रफल के दो फॉर्मूले। अब देखिए मैंने कहा जो भी कुछ प्रूव होगा वो अपने पास प्रूव होगा हमेशा और हमेशा ट्रायंगल से। मुझे ये बताइए दोनों ट्रायंगल, इस पॉइंट को मैं नाम दे दूं एक बार P और इस ट्रायंगल को नाम दे दूं Q, तो ट्रायंगल APE की बात करें और CQE की बात करें तो एक कोण 90 डिग्री है, और अगर आपको याद हो तो वर्टिकली अपोजिट एंगल, शीर्षाभिमुख कोण हमेशा बराबर होता है। वर्टिकली अपोजिट एंगल, शीर्षाभिमुख कोण हमेशा बराबर होते हैं, तो ध्यान रखना आप लोग यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री, ये कोण इसके बराबर, और अगर दो ट्रायंगल के दो एंगल बराबर होते ही सिमिलरिटी में समझा चुका हूँ, तीसरा अपने आप बराबर, और तीनों बराबर होते ही दोनों के दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए, तो जो ए और बी का रेशियो है, याद रखना जो रेशियो अपने पास दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए, समरूप हो गए, तो जो ए और बी का रेशियो है वही रेशियो होना है H1 और H2 का। यहाँ से अपने पास ये H1 और H2 की जगह हम लोग A by B भी लिख सकते हैं, ये आप लोग ध्यान रखना, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये पॉइंट वाइज आप लोग लिखते चलना, Quadrilateral जब मैं पढ़ाऊँ तो ये पॉइंट वाइज आप लोग लिखते चलना, इससे आपको थोड़ा ज़्यादा और सही समझ में आएगा। जब मैंने आप लोगों को सिमिलरिटी पढ़ाई थी, जब समरूपता जब मैंने आप लोगों को बताया था, उस टाइम मैंने एक लाइन आप लोगों के लिए बोली थी, अगर आपको याद हो तो, नहीं याद तो अब सीख लीजिए। अगर आपको ये लाइन याद नहीं है, ये पॉइंट याद नहीं है तो अब सीख लीजिए। एक ट्रायंगल ABC में, एक ट्रायंगल ABC में मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन D और E अगर मिड पॉइंट है तो ट्रायंगल की दो साइड्स के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी और उसके पैरेलल होती है, तीसरी से आधी भी होगी और उसके पैरेलल भी होगी। डी की जो लेंथ होती है वो BC by 2 होती है। क्यों होती है, कैसे होती है, सिमिलरिटी जब पढ़ाया था ट्रायंगल में उस टाइम मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। ट्रायंगल के दो साइड्स के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी और उसके पैरेलल होगी, आप लोग ध्यान रखना, याद रखना। याद है अच्छी बात है, नहीं है कर लो।
एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें। नेक्स्ट पॉइंट, 2 नंबर पॉइंट मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। एक छोटा सा और आसान सा क्वेश्चन इसमें क्या पूछा जा सकता है quadrilateral में, और एसएससी में आने लायक क्वेश्चन है। एक कोई भी चतुर्भुज अपने पास ए बी सी और डी, एक कोई भी चतुर्भुज है ए बी सी और डी, इसके चारों साइड्स के मिड पॉइंट को मिला दिया जाए। ये इसका मिड पॉइंट, ये इसका मिड पॉइंट, ये इसका मिड पॉइंट और ये इसका मिड पॉइंट, इसके चारों साइड्स के अगर मिड पॉइंट्स को मिला दिया जाए, इसके चारों साइड्स के मिड पॉइंट्स को अगर मिला दिया जाए तो बनने वाली आकृति क्या होगी? और चार ऑप्शन दे देगा हमें ए बी सी और डी। क्या रेक्टेंगल बनेगा, क्या क्या स्क्वायर बनेगा, क्या क्या पैरेललोग्राम बनेगा, क्या क्या रोम्बस बनेगा, क्या समचतुर्भुज। hindi मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए बोल देता हूँ, समचतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, वर्ग और आयत कौन सी आकृति बनेगी, ये एसएससी में क्वेश्चन आ सकता है और इंपॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट समझा रहा हूँ मैं quadrilateral के लिए, याद रखना, कोशिश करता हूँ समझाने की। देखिए मिड पॉइंट को मिलाने पर बनी आकृति क्या होगी, कौन सा चतुर्भुज होगा, ऐसा हम लोगों से अगर पूछ लिया जाए तो क्वेश्चन कैसे सोल्व करेंगे, सीखना आप लोग। अगर कभी भी अपने पास इस प्रकार से कोई भी चतुर्भुज, ध्यान रखना कैसा भी कोई भी quadrilateral हो, कोई भी चतुर्भुज हो, ये अपने पास ए बी सी और डी, यहाँ पर हम लोगों ने एक इसके दोनों डायगोनल्स इक्वल नहीं होते, ध्यान रखना। ये इसका मिड पॉइंट पी है, इसका मिड पॉइंट क्यू है, इसका मिड पॉइंट are है और इसका मिड पॉइंट एस है। तो अपने पास ये पहला डायगोनल अगर यहाँ से यहाँ तक हम लोग डी खींच दें, यहाँ से अगर ये डायगोनल पहले वाले का D1 है तो एक ट्रायंगल ऊपर बनेगा, एक ट्रायंगल नीचे बनेगा। और अभी भी मैंने समझाया और सिमिलरिटी में भी मैंने समझाया था, समरूपता में भी मैंने समझाया था, ट्रायंगल के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी और उसके पैरेलल होती है। तो एक ऊपर की तरफ ट्रायंगल, इसको अगर मैं मिला दूँ यहाँ से यहाँ तक तो इसके पैरेलल भी होगी और आधी भी होगी। यहाँ से यहाँ तक को अगर मैं मिला दूँ तो इसके पैरेलल भी होगी और इसके आधी भी होगी। और अगर आपको याद हो ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल, तो ये दोनों भी एक दूसरे के पैरेलल होनी है, पहली बात। दूसरा आप लोग याद रखना कि इस प्रकार से दूसरा डायगोनल मान लो D2 है, यहाँ से ये ब्लू में दिखा रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए, दूसरा डायगोनल D2 है तो एक उधर ट्रायंगल बनेगा, एक इधर ट्रायंगल बनेगा, तो अपने पास एक यहाँ से उस साइड मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरे से आधी और उसके पैरेलल, ये D/2 है और पैरेलल भी होगी, तो इधर भी मिड पॉइंट है, ये इधर ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ ए सी डी की, मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी और उसके पैरेलल, और आधी और पैरेलल, ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल, तो ये भी दोनों एक दूसरे के पैरेलल होनी है। और जब भी साइड्स D/2 D/2 और पैरेलल भी हैं, ए D1/2 D1/2 और दोनों पैरेलल भी हैं, तो अपोजिट साइड बराबर और पैरेलल अगर हैं तो अपने पास बन गया पैरेललोग्राम।
समांतर चतुर्भुज, ये अपना आंसर है। अब जहां पर भी आप लोग बैठे video देख रहे हैं, आप लोगों को ऐसा लगेगा कि सर रेक्टेंगल भी तो हो सकता है। जहां पर भी आप लोग बैठे हो वीडियोस देख रहे हो तो आपको पता लगेगा कि सर रेक्टेंगल भी तो हो सकता है। आपके दिमाग में क्वेश्चन बनना भी चाहिए। रेक्टेंगल इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसके दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पर नहीं काटते। 90 डिग्री पर अगर काटते दोनों डायगोनल्स तो हमेशा ध्यान रखना रेक्टेंगल बनेगा। अगर वो कभी ये बोल दे कि किसी चतुर्भुज के दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं, जैसे मान लो ये 90 डिग्री पर काटते, ये 90 डिग्री पर काटते और ये दोनों रेड वाली लाइन पैरेलल हैं, दोनों लाइन अगर पैरेलल है तो ये 90 डिग्री है, तो अंतःकोणों का योग, जब भी लाइन पैरेलल हो अंतःकोणों का योग 180 डिग्री, तो ये अगर 90 है तो ये भी अपने पास 90 होना है, 90 और 90। ऐसे ये ब्लू वाली जो लाइन है दोनों, ये जो ब्लू वाली लाइन है ये वाली और ये वाली लाइन दोनों पैरेलल हैं, तो ये 90 होना है तो ये भी 90 होगा क्योंकि अंतःकोणों का योग 180, 90 90 और 90 तो ये भी 90 होना है और 90 हो गया। ऐसे ही प्रूव कर सकते हैं, ये 90, ये 90, ये 90, अपोजिट साइड बराबर और पैरेलल तो है ही है और कोण 90 डिग्री, उस टाइम रेक्टेंगल। रेक्टेंगल तब होगा जब ये कोण 90 डिग्री पर काटे और 90 डिग्री पर नहीं काटे तो रेक्टेंगल नहीं होगा, फिर पैरेललोग्राम होगा। ये बात ध्यान रखना। और ये और ज़्यादा आपको समझ में आएगा जब मैं आपको इसके क्लासिफिकेशन समझाऊंगा, आप लोगों को मैं रेक्टेंगल, स्क्वायर, पैरेललोग्राम इन चीज़ों के बारे में जब मैं बताऊंगा तब ये पॉइंट आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो दूसरा पॉइंट लिख लीजिए, चारों साइड्स के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन हमेशा पैरेललोग्राम होती है, हमेशा समांतर चतुर्भुज होती है, दूसरा पॉइंट। और मैंने कहा है कि क्वेश्चंस में इसके बाद में आप लोगों को करवाऊंगा, क्वेश्चंस एक साथ करवाऊंगा, पहले आप लोग थ्योरी पढ़िए, थ्योरी को कंप्लीट अच्छे से करो, टाइम ज़रूर लगेगा ऐसा मैं भी मानता हूँ, लेकिन थ्योरी जब आप लोग पढ़ोगे और उसके बाद क्वेश्चंस करोगे तो आपको सही और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए तीसरा पॉइंट आप लोग ये ध्यान रखना, और एक इसका ये तो आसान सा पॉइंट आप लोगों को पता ही होगा, बीच में एक छोटा सा आसान सा पॉइंट मैं बता देता हूँ। A B C D कोई भी चतुर्भुज है, मान लो काम आ सकता है अपने इसमें, इसलिए भी मैं बीच में बता देता हूँ। वैसे मेंसुरेशन का पार्ट है, geometry का नहीं है। इसका डायगोनल एक डी है, इस पर एक परपेंडिकुलर डाल दिया जाए P1 और इधर से परपेंडिकुलर डाल दिया जाए P2, एक परपेंडिकुलर डाल दिया जाए P1 और दूसरा परपेंडिकुलर अगर डाल दिया जाए P2, तो ध्यान रखना इस ऊपर वाले का जो क्षेत्रफल होगा, ट्रायंगल APC का जो क्षेत्रफल होगा वो होगा हाफ इंटू बेस तो D है और हाइट P1 है, प्लस इधर वाले का जो क्षेत्रफल होगा ABC का क्षेत्रफल होगा हाफ इंटू बेस तो D है और हाइट P2 है, बराबर इसका कंप्लीट दोनों को ऐड करोगे तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो हाफ और D अगर कॉमन लें हम लोग इंटू D, तो ये इसके क्षेत्रफल का फॉर्मूला है। एक अगर अपने पास इस पर एक डायगोनल पर दो परपेंडिकुलर दिए हुए हों तो ये चतुर्भुज का अपने पास फॉर्मूला है। पॉइंट नंबर 3 आप लोग ध्यान रखना। अगला पॉइंट, 4 नंबर पॉइंट, ये छोटे छोटे पॉइंट्स मैं आप लोगों को समझाते हुए चलता हूं और इनको आप लोग बार बार पढ़ना ताकि आपके माइंड में सेट हो और फिर उन पर बेस्ड हम लोग क्वेश्चंस कर लेंगे। पॉइंट नंबर 4 जो है अपने पास वो इस प्रकार से है। इसको आगे बढ़ा दिया और इसको इधर बढ़ा दिया। ध्यान रखना ये वाला एंगल अगर x है और ये वाला एंगल अगर y है और ये वाला एंगल अगर a है और ये वाला एंगल अगर b है, 4 नंबर पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, एंगल A और एंगल B का सम ऑलवेज x plus y के बराबर होगा। ये इस प्रकार से आगे बढ़ा दिया जाए, ये x है ये y है, एक्सटीरियर एंगल बाह्य कोण, तो ध्यान रखना a और ये b अगर है तो a plus b का सम ऑलवेज इक्वल होगा x plus y के। याद रखना, क्यों मैं समझा देता हूँ, हर चीज़ का क्यों मैं बताता हूँ। अगर आपने मेरे पिछले video देखे हैं तो ये बात आपको पता होगी। स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन पर बना एंगल 180 डिग्री, तो ये 180 अगर माइनस वाई है, ये अगर y है तो उधर 180 माइनस वाई, ये अगर बाहर वाला एंगल सीधा स्ट्रेट लाइन नहीं है ना, ये आगे बढ़ाने पर ये अगर x है तो अंदर वाला एंगल होगा 180 माइनस एक्स। और मुझे बताइए एक चतुर्भुज के चारों कोणों का योग, सबसे पहले पॉइंट ये लिखवाया था angle A plus 180 minus x plus angle B plus angle 180 minus y बराबर 360 डिग्री। 180 और 180 इधर जाके कट जाएगा तो angle A plus angle B बराबर बचेगा angle X plus angle Y के। और यही मैंने आप लोगों को लिखवाया है। अगला पॉइंट आप लोग ध्यान रखना, याद रखना। 5 नंबर जो पॉइंट अपने पास, 5 नंबर पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रखना आप लोग। यहाँ पर कोई भी चतुर्भुज है इस प्रकार से, कोई भी चतुर्भुज है A B C और D, इसके दोनों डायगोनल्स अगर कभी भी एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटें, एक कंडीशन लेकर चल रहा हूं मैं, दोनों विकर्ण अगर एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटें, दोनों डायगोनल्स अगर एक दूसरे को 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करें, तो ध्यान रखना अपोजिट साइड्स के सम का स्क्वायर, कौन कौन सा, AB square plus CD square, opposite sides के सम का स्क्वायर अपोजिट साइड्स के सम के स्क्वायर के बराबर होगा AD square plus BC square. ये बात हमेशा ध्यान रखना। कब? जब दोनों 90 डिग्री पर काटें, और दोनों 90 डिग्री पर अगर काटें तो दूसरी प्रॉपर्टी, दूसरा पॉइंट ध्यान रखना, चारों साइड्स के मिड पॉइंट्स को मिलाने पर जो आकृति बनेगी वो उस टाइम पैरेललोग्राम नहीं होकर रेक्टेंगल होगी। दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये ध्यान रखना। क्यों, कैसे आया वो चीज़ मैं समझा देता हूँ। आया कैसे मुझे बताइए। पाइथागोरस थ्योरम से क्या हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्या कि AB square बराबर AO square plus BO square, AO square plus BO square, equation first. क्या हम लोग CD square बराबर लिख सकते हैं क्या कि OC square plus OD square? ऐसे पाइथागोरस थ्योरम से 90 डिग्री के सामने कर्ण अगर कभी भी है तो पाइथागोरस थ्योरम आप लोगों को याद होगी। पाइथागोरस थ्योरम से हम लोग लिख सकते हैं AC square बराबर AC square बराबर BO square plus OC square. और इधर ऐसे पाइथागोरस थ्योरम से लिख सकते हैं AD square बराबर AO square plus OD square. इन दोनों को ऐड करोगे तो अपने पास AO square, BO square, OC square, OD square, इन दोनों को अगर ऐड करोगे तो वही OB square, वही OC square, वही OA square और वही OD square, दोनों का सम हमेशा बराबर होता है। अगर किसी चतुर्भुज के दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटें तो ये एकदम ठीक होता है। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखना। अगला पॉइंट, पॉइंट नंबर 6, आप लोग ध्यान रखना। जैसे आप लोगों को एरिया का फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया था, एरिया का दूसरा फॉर्मूला इसका ये भी होता है, क्षेत्रफल का एक फॉर्मूला इसका ये भी होता है। अगर इसके बीच का कोण थीटा दिया हुआ है तो एरिया का formula half D1 into D2 into sine theta भी होता है। अगर कभी भी अपने पास दोनों डायगोनल्स और उसके बीच का कोण अगर कभी दे दे तो एरिया का formula half D1 into D2 into sine theta भी होता है, ये आप लोग ध्यान रखना। अगर दो डायगोनल्स और बीच का कोण दे तो एरिया का formula half D1 D2 into sine theta याद रखना आप लोग। यहाँ पर इस प्रकार से है, ये half D1 D2 sine theta ध्यान रखना, पैरेललोग्राम में, स्क्वायर में और अपने पास पैरेललोग्राम, स्क्वायर में, रेक्टेंगल में और अपने पास रोम्बस में, चारों में होता है। Half D1 D2 sine theta जो होगा वो अपने पास स्क्वायर में होगा, अपने पास रेक्टेंगल में होगा, स्क्वायर रेक्टेंगल, दूसरा अपने पास पैरेललोग्राम में भी होगा और रोम्बस में भी होगा, half D1 D2 sine theta, ये ध्यान रखना। इसके साथ याद रखना ये रेक्टेंगल में होता है, half D1 D2 sine theta कहाँ होता है, रेक्टेंगल में होता है। स्क्वायर में तो दोनों एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते ही हैं, वो मैं बताऊंगा। तो ये रेक्टेंगल में भी लग जाता है और ये किस में लग जाता है, पैरेललोग्राम में। ये half D1 D2 sine theta parallelogram और रेक्टेंगल के लिए आप लोग याद रखना इस फॉर्मूले को, पर्टिकुलर फॉर्मूले को, half D1 D2 sine theta rectangle और पैरेललोग्राम के लिए याद रखना। वो आगे मैं बताऊंगा, वापस बताऊंगा, तो अभी इस पर ज़्यादा आपको सोचना भी नहीं है। एक चीज़ आप लोग ध्यान रखना, अगर किसी भी पैरेललोग्राम, एक पॉइंट पर ध्यान दीजिए, कोई भी चतुर्भुज है अपने पास, और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ए बी सी और डी, यहाँ से ये वाला डायगोनल है और ये इसका विकर्ण है। ये मान लो ओ पर अगर काटते हैं तो ये क्षेत्रफल A1 मान लो, ये वाला A2 मान लो, ये वाला A3 और ये वाला A4। ध्यान रखना ये सभी चतुर्भुज में होता है ये पॉइंट, तो याद रखना सभी लोग, A1 into A3 always equal होगा A2 into A4 के।
A1 into A3, A1 into A3 बराबर होता है A2 into A4 के। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। क्यों, देखिए मुझे आप लोग ये बताइए, ये मान लो A है, ये मान लो B है, ये मान लो C है और ये मान लीजिए D है। इसके बीच का कोण ये अगर थीटा है तो इधर वाला कोण होगा 180 माइनस थीटा। ये वाला जो एंगल होगा यहाँ पर, ये वाला जो एंगल होगा ये अपने पास होगा 180 माइनस थीटा। ये वाला कोण थीटा है तो वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर, और ये भी 180 माइनस थीटा। तो जो A1 है अपने पास, जो ट्रायंगल अपने पास A1 है उसका जो एरिया होगा, ये जो A1 जो हम लोगों ने माना है, A1 बराबर होगा अपने पास, A1 बराबर होगा किसके, हाफ इंटू A into B और बीच का कोण साइन थीटा में। और ध्यान रखना यहाँ 180 माइनस थीटा है, ये मैं आपको ट्रिग्नोमेट्री में बताऊंगा, sine 180 minus theta sine theta ही होता है। तो हाफ A1 half AB और बीच का कोण 180 माइनस थीटा साइन थीटा। ऐसे ही A2 जो होगा अपने पास, वो दो साइड B और C अगर है और बीच का कोण अगर थीटा है तो half B into C into sine theta. और ये जो A3 है अपने पास, A3 जो होगा वो होगा half into C into D into sine theta, sine 180 minus theta और 180 माइनस थीटा साइन थीटा ही होगा। और A4 जो होगा वो होता है half A into B into sine theta. आप एक काम कीजिए, इन दोनों को हाफ A into D है ना, दो साइड है ना, एक A है और एक D है, A D sine theta. आप A1 व A3 को इंटू करो, A1 व A3 को इंटू करोगे तो 1/4 A into B into C into sine square, और इन दोनों को भी इंटू करोगे, A2 और A4 को इंटू करोगे तो आ जाएगा अपने पास half A into B into C into D sine square, और ये दोनों बराबर हैं। तो ध्यान रखना ये A1 into A3 है और ये A2 into A4 है। ये सभी quadrilateral में लगता है, सभी चतुर्भुज में लगता है, चाहे कोई सा भी चतुर्भुज दे दे ये फॉर्मूला सभी में लगेगा। और ये सबसे ज़्यादा काम में आएगा ट्रिपेजियम में, ये बहुत ज़्यादा जाकर इंपॉर्टेंट बन जाएगा यहाँ पर, ये ध्यान रखना। तो अगला पॉइंट, ये कितने नंबर था पॉइंट तो आप लोग लगाते चलना, मैं भूल गया हूँ, पॉइंट आप लोग लगाते चलना कि ये कौन सा पॉइंट है। नेक्स्ट समझाता हूँ, एक पॉइंट आप लोग और ध्यान रखना। नेक्स्ट पॉइंट क्या है अपने पास, किसी भी चतुर्भुज के दो एंगल्स के बाइसेक्टर A, B, C और D, ये कोई सा भी चतुर्भुज है, इसके दो एंगल के बाइसेक्टर, इस एंगल का बाइसेक्टर कोण समद्विभाजक, ध्यान रखना, इस एंगल का बाइसेक्टर कोण समद्विभाजक, ये यहाँ पर ओ पर जो कोण बने, ये एंगल BOC जो होगा, एंगल BOC इन दोनों के सम का आधा होता है, यानी कि A/2 और D/2 होता है।
देखो बताने के बाद आप लोग एक सेकंड में समझ जाओगे, आपको कोई भी टाइम नहीं लगेगा। एक बार जैसे ही मैं समझा दूं उसके बाद की जो चीज़ें हैं आप एक सेकंड में समझ जाओगे, लेकिन ये चीज़ें अचानक दिमाग में नहीं आएंगी। ध्यान रखना, किन्हीं भी दो एंगल्स का जो बाइसेक्टर जहां पर मिलता है वहां पर बना एंगल अपने पास होगा a/2 और d/2 का आधा। मान लो इसका एंगल बाइसेक्टर मिला दें ए और बी का, तो फिर वो होगा सी और d/2, दोनों का आधा होगा c/2 और d/2, अगर इनका एंगल बाइसेक्टर हो तो। क्यों होता है देखिए, मुझे आप लोग ये बताइए, एक चतुर्भुज के चारों कोणों का योग angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर कितने डिग्री होगा? 360 डिग्री। पहला पॉइंट। और मुझे बताइए ये वाला एंगल पूरा B था, ये अपने पास B/2 है। ये वाला एंगल पूरा C था, एंगल बाइसेक्टर है तो ये अपने पास C/2 है। और ये अपने पास एंगल अगर एक बार O मानकर चलूँ, B और C नहीं लिखकर O लिखूँ, तो आप लोगों को पता होगा कि अपने पास एंगल B का आधा यानी B/2, angle C का आधा यानी कि एंगल C/2, और इस एंगल को अगर O माने तो एक त्रिभुज बन रहा है और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री। आप एक काम कीजिए, इक्वेशन फर्स्ट को डिवाइड कर दो 2 से, इक्वेशन 2 से नहीं, न्यूमेरिक वैल्यू 2 का भाग दो, यहाँ 2 का भाग दोगे तो a/2, यहाँ 2 का भाग दोगे तो b/2, यहाँ 2 का भाग दोगे तो c/2, और यहाँ 2 का भाग दोगे तो d/2, और ये 180 डिग्री। ये इक्वेशन फर्स्ट मान लो, ये इक्वेशन सेकंड मान लो। इक्वेशन फर्स्ट भी 180 डिग्री की वैल्यू है, इक्वेशन सेकंड भी 180 डिग्री की वैल्यू है, और इन दोनों को बराबर रखा जा सकता है। फर्स्ट भी 180 की वैल्यू है, सेकंड भी 180 की वैल्यू है, और इन दोनों को बराबर रख सकते हैं। जब आप लोग इनको बराबर रखोगे, इधर रखते हैं यहाँ पर a/2 plus b/2 plus c/2 plus d/2 बराबर होगा किसके, a/2 नहीं b/2 यहाँ पर है ना, b/2 plus c/2 plus angle O, c/2 c/2 cut गया, b/2 और c/2, angle O बराबर जो O है, O बराबर बच गया a/2 और d/2, यही तो मैंने लिखा है। तो ये चीज़ है जो ये वाला पॉइंट है, इसको आप लोग याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग आगे चलते हैं। देखिए ओनली और ओनली quadrilateral के लिए जब चतुर्भुज, कोई भी चतुर्भुज आ जाए, कोई भी अगर quadrilateral आ जाए तो उसके लिए बातें हुई। अब हम लोग जो नेक्स्ट क्लास से हम लोग पढ़ने वाले हैं वो हम लोग पढ़ने वाले हैं चतुर्भुज के जो स्पेशल पॉइंट हैं। जैसे पहला मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा रेक्टेंगल के बारे में। पहला जो पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे, और ये कंप्लीट इसका हर क्यों बताकर मैं इसको बेसिक तरीके से कंप्लीट समझाने वाला हूँ। पहले हम लोग पढ़ेंगे रेक्टेंगल या आयत के बारे में, फिर मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा इसमें ये जो है स्क्वायर के बारे में यानी वर्ग, फिर हम लोग पढ़ेंगे पैरेललोग्राम, समांतर चतुर्भुज। इंग्लिश और hindi दोनों मीडियम में हम लोग लेकर चलेंगे ताकि आपको थोड़ा सा सही और अच्छे से समझ में आए। फिर हम लोग पढ़ेंगे पैरेललोग्राम के बाद रोम्बस के बारे में, यानी सम चतुर्भुज। फिर मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ 5 नंबर जो पॉइंट है वो मैं पढ़ाने वाला हूँ ट्रिपेजियम के बारे में, समलंब चतुर्भुज। और ध्यान रखना आप लोग, और जो अपने पास एक साइक्लिक quadrilateral है, जैसे अंदर की तरफ अगर कोई quadrilateral आ जाए उसको साइक्लिक quadrilateral या चक्रीय चतुर्भुज बोलते हैं, और बाहर की तरफ quadrilateral आ जाए ऐसे सर्किल की, ये जो पॉइंट है ये मैं आपको सर्किल में पढ़ाने वाला हूँ। साइक्लिक quadrilateral, कुछ लोगों को लगेगा सर साइक्लिक quadrilateral भी है, तो ध्यान रखना साइक्लिक quadrilateral या चक्रीय चतुर्भुज जो होता है, या अपने पास काइट जो होता है जिसके दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं, छोटे वाला बड़े वाले को, जो छोटे वाला जो है बड़े वाला जो है छोटे वाले को हमेशा मिड पॉइंट पर काटता है, वो सारी चीज़ें जो होंगी वो मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ सर्किल में। जो सर्किल पॉइंट होगा उसमें ये चीज़ें मैं आपकी क्लियर करूँगा। साइक्लिक quadrilateral, बाहर की तरफ quadrilateral आ जाए, ये वहीं क्लियर करूँगा और वहीं मैं आप लोगों को आसानी से समझा पाऊँगा कि ऐसा होता क्यों है, तो वहाँ पर हम लोग क्लियर करेंगे। यहाँ हम लोग ये 5 पॉइंट अगली क्लास से काफ़ी डिटेल से दोनों लैंग्वेज में लेकर चलेंगे। तो आज का जो video है वो एकदम नॉर्मल, आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन कि quadrilateral होता क्या है या उसके कुछ छोटे छोटे जो पॉइंट्स हैं वो आप लोग ये याद रखना। बाकी की चीज़ें हम लोग अपनी अगली क्लास में कल पढ़ेंगे, कल का लेसन इवनिंग में कल 6 बजे। तो तब तक के लिए bye bye, take care, see you in the next lesson. आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर करते रहिए और लाइक करते रहिए और कमेंट 100% करना है, ये बात ध्यान रखना। Okay, thank you, bye bye.